नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में सीटेट एग्जाम में पूछे गए सभी प्रश्नों को देखेंगे। 21 दिसंबर 2021 को शिफ्ट फर्स्ट में जो भी प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को देखेंगे। आप लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। अगर आपका एग्जाम किसी नेक्स्ट डेट को है तो ज़रूर इस वीडियो को देखिए, क्योंकि इससे आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों बहुत से ऐसे प्रश्न हैं इसमें जो बार बार रिपीट हो रहे हैं, तो आप लोग उनको ज़रूर ध्यान से देखिए कि ऐसे कौन से प्रश्न हैं जो बार बार रिपीट हो रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों, पियाजे से संबंधित एक प्रश्न पूछा गया है। पियाजे की स्कीमा से संबंधित प्रश्न था। तो स्कीमा क्या है पहले आप लोग इसको देख लीजिए। देखिए दोस्तों, जब बालक पहले से मस्तिष्क में उपस्थित चीज़ों का उपयोग करके किसी विषय वस्तु के प्रति एक धारणा बनाता है तो उसे दोस्तों स्कीमा कहते हैं। ठीक है, इसको याद रखिएगा। स्कीमा किससे संबंधित है? ये पियाजे की अवधारणा से संबंधित है, तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। इससे प्रश्न पूछा गया था। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों आज पूछा गया था लिखने की अक्षमता से था। तो ध्यान रखिएगा, लिखने की जो अक्षमता होती है दोस्तों उसे क्या कहते हैं? डिस्ग्राफिया कहते हैं। ठीक है, या डिस्ग्राफिया किससे संबंधित है? तो लेखन अक्षमता से संबंधित है, इसको ध्यान रखिएगा। हो सकता है अगली बार डिसलेक्सिया से पूछ ले, तो डिसलेक्सिया से आप लोग ध्यान रखिएगा, यह एक पठन विकार है। ठीक है, और डिसकैलकुलिया क्या है दोस्तों? डिसकैलकुलिया ये जो है गणना विकार है। तो तीनों चीज आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया था। अगला प्रश्न दोस्तों नागालैंड की मुख्य भाषा के बारे में पूछा गया था। तो याद रखिएगा, अंग्रेजी जो है नागालैंड की मुख्य भाषा है। प्रमुख भाषा क्या है नागालैंड की? अंग्रेजी है, इसको याद रखिएगा। भारत की राजभाषा के बारे में भी आज प्रश्न पूछा गया, तो हिंदी है, आप जानते हैं, और ये जो है अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में इसका वर्णन किया गया है। ठीक है, और ये भी ध्यान रखिएगा दोस्तों, चौदह सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो पूछा तो नहीं गया था हिंदी दिवस, लेकिन आप लोग इसको याद रखिए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत किसने दिया था? यह प्रश्न पूछा गया था। तो याद रखिएगा दोस्तों, ये मैस्लो ने दिया था। आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत मैस्लो से संबंधित है, मैस्लो ने इसे दिया था। ठीक है, अगला प्रश्न है दोस्तों, गुजरात के निकटवर्ती राज्य से पूछा गया था कि गुजरात के निकटवर्ती राज्य कौन कौन से हैं। तो ध्यान रखिएगा, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान, ये सभी जो है गुजरात के निकटवर्ती राज्य हैं। तो यह भी प्रश्न पूछा गया था दोस्तों। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, महात्मा गांधी की दांडी यात्रा से। तो याद रखिएगा, 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से दांडी यात्रा शुरू की थी गांधी जी ने अपने 78 अनुयायियों के साथ। ठीक है, और 6 अप्रैल 1930 को वो दांडी में पहुंचे थे। तो यहाँ पे इसको आप लोग ध्यान से पूरा देख लीजिए। 1930 को दांडी में गांधी जी ने नमक हाथ में लेकर के नमक कानून भंग किया था। तो ये जो है दांडी यात्रा से प्रश्न पूछा गया था, तो इसको आप लोग अच्छे से देख लीजिए। और अगला प्रश्न दोस्तों, उल्लू से संबंधित कोई प्रश्न पूछा गया था। तो उल्लू से संबंधित आप तथ्य याद रखिएगा कि यह जो है अपनी गर्दन पूरी घुमा सकता है। ठीक है, और दिन की अपेक्षा ये जो है रात में अधिक स्पष्ट रूप से देख सकता है। तो उल्लू से संबंधित ये तथ्य याद रखिएगा, इससे प्रश्न पूछा गया था।
कुड़ुक भाषा से संबंधित प्रश्न पूछा गया है, तो देखिए दोस्तों ये रिपीटेड प्रश्न है, इसके पहले भी कुड़ुक भाषा से प्रश्न पूछा गया था। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये जो है ओराव जनजाति द्वारा बोले जाने वाली भाषा है और ये मुख्य रूप से झारखंड, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में बोली जाती है। तो कुड़ुक भाषा के बारे में ये तथ्य आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, हाथियों के झुंड से संबंधित प्रश्न पूछा गया है। तो क्या प्रश्न पूछा था यह तो नहीं पता है, लेकिन इससे संबंधित कोई प्रश्न जरूर पूछा गया था और इसमें आप लोग ध्यान रखिएगा इसके बारे में। सबसे बड़ी मादा हाथी जो होती है वो झुंड की सरदार होती है दोस्तों, ठीक है। तो हाथी के बारे में जितने तथ्य हैं आप लोग इसको याद रखिएगा। एक वयस्क हाथी 100 केजी पत्ते व टहनियाँ खा सकता है। सुबह वाले वीडियो में हमने पढ़ाया भी था। नर हाथी 14 से 15 वर्ष की उम्र में झुंड छोड़ देते हैं। तो ये सभी तथ्य दोस्तों हाथियों के बारे में याद रखिएगा। इनसे संबंधित भी प्रश्न जो है पर्यावरण में पूछा जाता है और पूछा गया था आज। किसी संख्या में जीरो से भाग देने पर क्या होगा, तो ध्यान रखिएगा ये अपरिभाषित है दोस्तों, ठीक है। किसी संख्या में जीरो से भाग देने पर क्या होगा, तो ये अपरिभाषित है। अगला प्रश्न देखिए, शिकारी पौधे से संबंधित कोई प्रश्न पूछा गया था। तो यहाँ पे जिनका आज एग्जाम था कुछ कैंडिडेट बताए हैं, शिकारी पौधे से संबंधित प्रश्न पूछा गया था, तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। ये जो है निपेंथिस पौधा होता है, शिकारी पौधा, यह जो है मेढक कीड़ों मकोड़ों का शिकार करता है और ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय में पाया जाता है। इसका आकार दोस्तों लंबे घड़े जैसा होता है और घड़े से एक खुशबू निकलती है, जिससे जो है जो कीड़े मकोड़े होते हैं वो उससे आकर्षित होकर उस घड़े में जाके फंस जाते हैं और इस पौधे का शिकार बन जाते हैं। तो इसके बारे में ये तथ्य याद रखिएगा, इनसे संबंधित प्रश्न पूछा जा रहा है। और आवास से संबंधित आज प्रश्न पूछा गया है दोस्तों, जैसे कि असम में किस प्रकार के घर बनाए जाते हैं, तो बांस के खंभों पर बनाए जाते हैं, इसको याद रखिएगा। तो आवास से संबंधित कोई प्रश्न पूछा गया था तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। मनाली पत्थर या लकड़ी से बने ढालू छतों वाले घर होते हैं, ठीक है। और भोजन से संबंधित प्रश्न आया था, तो भोजन से संबंधित प्रश्न के बारे में थोड़ा सा आप देख लीजिए। जैसे कश्मीर से तो सरसों के तेल में बनी मछली लोग खाना पसंद करते हैं कश्मीर के। और कुछ राज्य हैं जैसे केरल के लोग किसी भी करी के साथ उबला हुआ टैपियोका खाते हैं। गोवा के लोग नारियल के तेल में बनी समुद्र की मछली खाना पसंद करते हैं। तो ये सभी चीज़ें जो है भोजन से संबंधित चीज़ें याद रखिएगा। इनसे संबंधित कोई प्रश्न पूछा गया था, इसलिए आप लोग इनको ध्यान से देख लीजिए। पोर्टफोलियो के बारे में प्रश्न पूछा गया था, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, बालक की जो उपलब्धियां होती है या उनकी जो कमियां होती हैं इसकी जानकारी पोर्टफोलियो में होती है, ठीक है। तो यह भी जो है इसके बारे में याद रखिएगा। एनीमिया रोग से संबंधित प्रश्न पूछा गया था दोस्तों, तो इसको याद रखिएगा। एनीमिया रोग के लिए क्या किया जाता है, पालक, गुड़ और आंवला, इनका सेवन किया जाता है, ठीक है। तो इतने ही प्रश्न दोस्तों आज हमको मिले थे। इसके अलावा अगर आपका एग्जाम आज है तो आप लोग कमेंट में बताइए, जिसका भी एग्जाम है ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न बताइए, उसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में बताएंगे। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही। बहुत से ऐसे प्रश्न हैं दोस्तों जो बार बार रिपीट हो रहे हैं, आप लोग जो है उन प्रश्नों को जरूर तैयार करके जाइए। और अभी के लिए दोस्तों बस इतना ही। अब हम आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।